ओके जी। तो यहाँ पे जैसे ही आप लोगों ने बच्चों माइक्रोसॉफ्ट WORD स्टार्ट करना है तो आपके पास इस तरह एक विंडो आएगी सामने, जिसमें आप लोगों ने सेलेक्ट करना है कि आप लोग किसमें जाना चाह रहे हैं। बच्चों देखें, सबसे पहले मैं यहाँ से ही स्टार्ट लेता हूँ, ठीक है। यहाँ से अगर आप लोग देखें तो मुझे जो इस वक्त विंडो दिख रही है इसके अंदर ब्लैंक डॉक्यूमेंट, देन आपके पास रिज्यूमे, यहाँ पे ब्लॉक, कलर ब्लॉक लेटर, इस तरह की चीजें आ रही होती हैं, ठीक है। अब इसमें आप लोगों की मर्जी है कि आप लोग को पुरानी रिसेंट फाइल या जैसे देखें ये फाइल्स हैं कुछ मेरे पास पड़ी हुई जो मैंने थोड़ी देर पहले इसको यूज़ किया है, मैं चाहूँ तो इनको खोल सकता हूँ, या फिर मैं चाहूँ नई फाइल बनानी है तो ब्लैंक डॉक्यूमेंट के ऊपर मैं क्लिक करूँगा। तो मैं अभी ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे क्लिक करता हूँ। जैसे ही मैं ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे क्लिक करूँगा तो मेरे पास ये चीज़ आ जाएगी। अब मैं थोड़ा सा इंट्रोडक्शन करवाता हूँ आपको माइक्रोसॉफ्ट WORD से कि इसमें होती क्या क्या चीज़ें हैं। बच्चों सबसे पहली जो चीज़ आती है ना वो आपकी आ जाती है ऊपर, ये देखें title bar, this is title bar. Title bar जो है वो आपको शो कर रहा होता है कि इस डॉक्यूमेंट का टाइटल क्या है। बाय डिफॉल्ट ये डॉक्यूमेंट वन यहाँ पे अभी आ रहा है, लेकिन अभी ये सेव्ड नहीं है, ठीक है, इसको मैंने अभी सेव नहीं किया हुआ। अब उसके बाद बच्चों आपके पास दूसरी बार आती है, ये मेन्यू बार है, ठीक है, ये आपके पास कौन सी बार है, मेन्यू बार है, ठीक है। और ये आपकी यानी ये यहाँ से फाइल में हो, होम है, इंसर्ट है, फिर आपके पास डिज़ाइन है, layout, reference, mailings, review, view, help, ये सारी बच्चों अब आपके पास क्या है, टाइट मेन्यू बार है। मेन्यू बार के बाद बाद में नीचे जो हमारे पास चीज़ आती है वो आपके पास आ जाती है टूल बार। ये टूल बार है सारी की सारी, जिसके अंदर आपके ग्रुप किए गए हैं टूल, मुतलका जो टूल्स हैं उनको ग्रुप किया गया है, ठीक है जी। देन आपके पास बच्चों ये हमारे पास रूलर्स हैं, ठीक है जी, जिसको आप लोग इवन स्केल भी कह रहे होते हैं, और ये भी आपके पास यहाँ पे रूलर्स हैं, ये दो रूलर्स हैं। और देन आपके पास ये नीचे बच्चों स्टेटस बार इसको कहते हैं, ये वाली जो हमारे पास जिसमें हमें page one of one, word zero और इंग्लिश यूनाइटेड किंगडम इस तरह की चीज़ें बच्चों बताई जा रही हैं, और जूम और इस तरह की चीज़ें, ठीक है जी। बच्चों हमारा मकसद ये होगा कि हम लोग इसका एक एक फीचर को हम लोग इसमें से आ, सीखेंगे, एक एक ऑप्शन इसमें से सीखेंगे। तो बिस्मिल्लाह करते हैं और अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। हम लोग अपने क्लिप बोर्ड से स्टार्ट करते हैं, लेकिन बिफोर स्टार्टिंग में सबसे पहले बच्चों यहाँ से आ, आ, एक कुछ टेक्स्ट लिख लेता हूँ ताकि उसके ऊपर मैं आपको प्रैक्टिकली चीज़ें करके दिखा सकूँ। मसलन मैं यहाँ पे कुछ लिख देता हूँ, hello hello USKT students, ठीक है जी। और आगे मैं कह देता हूँ welcome to our online फर्स्ट लेक्चर, ठीक है जी। तो ये हम लोग इस तरीके से लिख लेते हैं। Then अब ये मैंने एक सिंपल सा टेक्स्ट लिखा है क्योंकि इसके बाद मैं इसके ऊपर कुछ चीज़ें काम परफॉर्म करना चाह रहा हूँ। बच्चों जो पहली चीज़ है क्लिपबोर्ड। क्लिपबोर्ड क्या है? क्लिपबोर्ड एक बच्चों आप लोगों के पास एक मेमोरी है जिसके अंदर आर्जी तौर पे कोई भी टेक्स्ट अगर आप लोग कॉपी या कट करते हैं तो वहां पे ये स्टोर होता है। I repeat, जब भी कोई चीज़ आप कॉपी या कट करते हैं तो आर्जी तौर पे इस मेमोरी के अंदर वो स्टोर होता है। अब आप सोच रहे होंगे कॉपी क्या होता है और कट क्या होता है, इसके बारे में भी अभी हम लोग सीखते हैं। बच्चों अगर आप लोग चाहते हो कि इस सारे को आप लोग चाहते हो कि इसकी कॉपी करें तो आप लोग इस पर क्लिक करें। Then ये देखें इधर कॉपी का ऑप्शन, ये जिसका शॉर्टकट कंट्रोल प्लस सी है, ठीक है जी। कंट्रोल और सी को आप प्रेस करेंगे इकट्ठा तो आप लोग कॉपी इसको कर सकते हैं। अब मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ कॉपी, then मैं क्या करता हूँ इसके आगे मैं एक स्पेस देता हूँ और मैं फिर क्या कर देता हूँ पेस्ट। ये देखें पेस्ट, पेस्ट से क्या होगा कि वो चीज़ same as it is paste हो जाएगी, ठीक है जी बच्चों। तो ये देखें हमारे पास ये चीज़ हमारे पास same as it is paste हो गई है। और जो चीज़ आपने एक दफ़ा पेस्ट कर लिया उसको आप जितनी दफ़ा मर्जी चाहें तो आप उसको पेस्ट कर सकते हैं। मसलन मैं इधर आकर फिर इसको पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है जी, फिर पेस्ट कर देता हूँ, जितनी मर्जी आप लोग उसको आप पेस्ट कर लें। अब आप लोग उसको जितनी दफ़ा मर्जी पेस्ट कर सकते हैं। और पेस्ट करने की शॉर्टकट की कंट्रोल प्लस we है, ठीक है जी। ये बातें आप लोगों ने बड़े ध्यान से बड़े गौर से समझनी है क्योंकि ये छोटी छोटी चीज़ें हैं जो बाद में अगर इसके ऊपर प्रैक्टिस ना की जाए तो आप लोगों को भूल जाएंगी। अब आगे मैं चलता हूँ तो बच्चों हमारे पास इसके बाद एक कॉपी का मैंने ऑप्शन आपको सिखाया, फिर हम लोगों ने पेस्ट सिखाया। अभी कट का देखते हैं। कट से क्या होता है बच्चों, आप लोगों की कॉपी से तो ये होता था कि जो ओरिजिनल टेक्स्ट था वहीं रहता था, ठीक है जी, और नई कॉपी भी आप लोग उसमें पेस्ट कर लेते थे। अब कट में होता यह है कि आप मसलन इस हिस्से को आप कट करते हैं तो ये यहाँ से कट हो जाएगा, ठीक है। ये देखें इसको मैंने कट किया तो ये कट हो गया यहाँ से। और जब इसको और इसको भी अगेन आप जितनी दफ़ा मर्जी पेस्ट कर सकते हैं, जहां मर्जी जाके पेस्ट कर सकते हैं। मैं चाहता हूँ मैंने इधर आके इसको पेस्ट करना था, ठीक है। अब यहाँ पे आके मैं इसको पेस्ट करता हूँ तो देखिए वो जितना हिस्सा मैंने कट किया था वो इधर पेस्ट हो गया, ठीक है जी। मैं फिर एक दफ़ा पेस्ट करता हूँ, फिर करता हूँ, फिर करता हूँ, जितनी दफ़ा मर्जी आप उसको पेस्ट कर लें। तो तीन चार चीज़ें हम लोगों ने सीखी। हम लोगों ने कॉपी करना सीखा, हम लोगों ने कट करना सीखा, हम लोगों ने पेस्ट करना सीखा, ठीक है बच्चों। तो हम लोगों ने ये तीन चीज़ें सीखी हैं अभी इसके अंदर। अभी आ, मैं क्वेश्चन लेता हूँ मैं एक जी यहाँ पे जी अशर।
सर ये जो आप कह रहे हैं कंट्रोल प्लस एक्स दबा के जो हमने एक्स को कट करना है, ये सिर्फ टेक्स्ट की सूरत में ही हो सकता है ना, यानी कि बार बार पेस्ट कर सकते हैं, कोई दूसरी फाइल को नहीं ना बार बार पेस्ट कर सकते।
आ, नहीं ये हाँ बिल्कुल ऐसी आपने सही कहा है।
और जब फोल्डर हो गया।
वो ये तो फाइल्स की सूरत में नहीं हम लोग कर रहे हैं, हम लोग इसको टेक्स्ट की सूरत में कर रहे हैं और माइक्रोसॉफ्ट WORD की सूरत में कर रहे हैं, ठीक है।
ठीक है जी, ओके,
टेक्स्ट की सूरत में हम बार बार पेस्ट कर सकते हैं लेकिन दूसरी सूरत में नहीं कर सकते।
बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है जी। और कॉपी अगर किया होगा तो आप उसको कर सकते हैं, ठीक है जी। आगे चलते हैं जी। अच्छा, अब यहाँ पे हम लोग आगे अगर चलें तो हमारे पास अगले ऑप्शन बच्चों, एक ऑप्शन यहाँ से मैं अभी स्किप कर रहा हूँ, ठीक है, मैं जानबूझ के स्किप कर रहा हूँ, मैं अभी आपको थोड़ी देर बाद उसके बताऊंगा। ये फॉर्मेट पेंटर का जो ऑप्शन है, ये अभी मैं फॉर्मेटिंग पहले करके तो उसके बाद आपको फॉर्मेट पेंटर सिखाऊंगा, ठीक है जी। तो अभी तक हम लोगों ने तीन ऑपरेशन सीख लिए, कट, कॉपी, पेस्ट। कट का शॉर्टकट की है कंट्रोल एक्स, ठीक है जी, पेस्ट की कंट्रोल we, copy की कंट्रोल सी, ठीक है जी। अब आगे अगर चलें हम लोग तो हमारे पास आ जाता है फॉन्ट का ग्रुप आ जाता है। फॉन्ट के ग्रुप के अंदर सबसे पहली चीज जो बच्चों मुतलका चीजें हैं ना वो सारी एक ग्रुप के अंदर रखी जाती हैं, ये बात का ख्याल रखना है आप लोगों ने। अब फॉन्ट के ग्रुप के अंदर हमारे पास पहली जो चीज है वो फॉन्ट का नाम है कि आप किस नाम के साथ जो है फॉन्ट वो रखना चाह रहे हैं। मसलन मेरे पास यहाँ पे इस वक्त बाय डिफॉल्ट जो है माइक्रोसॉफ्ट का अपना कैलिब्री फॉन्ट है जिसको यहाँ पे यूज किया जा रहा है, तो मैं ये चाहता हूँ कि इसको मैं चेंज कर लूँ, ठीक है। मैं इसको कहता हूँ कि जी मैं इसको यहाँ से टाइम्स न्यू रोमन या फिर कोई और, ये देखिए टाइम्स न्यू रोमन मैंने कर लिया है, या फिर आप लोग इसको कोई और स्टेंसिल कर लेते हैं। तो स्टाइल्स तो बहुत हैं, फॉन्ट्स तो बहुत हैं, आप लोग कोई सा भी उसमें से यूज़ कर सकते हैं जो आपको ठीक लगता है। मसलन मैं इसको अभी कॉमिक सेंस एम एस रख लेता हूँ ये फॉन्ट, ठीक है जी। तो आप लोग भी इसी तरीके से रख सकते हैं। उसके बाद बच्चों आ जाता है आपका साइज, ठीक है। तो ये लिस्ट में से आप अपने फॉन्ट का साइज सेलेक्ट कर सकते हैं। मसलन मैं यहाँ से जो है इसमें फॉन्ट का जो साइज है उसको मैं सिलेक्ट करता हूँ, तो इसको मैं कहता हूँ कि मैं इतने हिस्से को जो है जी वो करना चाहता हूँ, मैं इसका साइज जो है वो 18 करना चाहता हूँ, तो 18 हो जाएगा। बच्चों अगर मैं चाहता हूँ इसको 20 करना चाहता हूँ तो 20 हो जाएगा। तो ये चीज़ बच्चों इस तरीके से इम्प्लीमेंट होती है। इसके बाद बच्चों आगे अगर चलें मजीद तो आ, हमारे पास इसके बाद जी अशर आपका क्वेश्चन है। जी अशर।
सर मैं एक पूछना चाह रहा हूँ कि फ़र्ज़ करें अगर हमने एक लाइन लिख ली है और बाद में हमें याद है कि हमने इसका फंड चेंज करना है तो वो फिर हमें उसको सिलेक्ट करना पड़ेगा ना उसी टाइम वो अगर हम करेंगे तो फिर वो नेक्स्ट लाइन में होगा ना अप्लाई।
जी बिल्कुल आप ठीक कह रहे हैं। अगर हम लोगों ने इस पर्टिकुलर एक लाइन का चेंज करना है, टेक्स्ट इसका फॉन्ट चेंज करना है, तो हम इसको सेलेक्ट करेंगे उस पर्टिकुलर लाइन को, देन उसको हम लोग कोई और फॉन्ट भी दे सकते हैं। जैसे देखिए मैं इसको इस अकेली को टाइम्स न्यू रोमन मैंने कर दिया है, ठीक है, बाकी सबका फॉन्ट वही है, ठीक है, ऐसे आप लोग कर सकते हैं, तो कोई मसला नहीं है। अच्छा जी आगे चलते हैं बच्चों, ये दो ऑप्शंस आज हम सीखेंगे जो आपके लिए मुझे मुमकिन है कि आप लोग इंशाल्लाह ये अच्छे तरीके से जो है, इस पहले शायद आप लोगों को इस ऑप्शन का एक्चुअल मीनिंग ना पता हो, अभी आपको पता चलेगा। पहले दूसरी चीज़ें तो आपको पता थी। अब यहाँ पे इसको मैं क्या कहूँगा, देखिए माइक्रोसॉफ्ट ने कोई भी चीज़ जो है वो गैर ज़रूरी तो नहीं बनाई। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सर साइज़ तो हम लोग इस लिस्ट से भी चेंज कर सकते थे, हम इसमें से इसको सेलेक्ट करते, इसमें से जाते और इसको साइज़ को सेलेक्ट कर लेते, बात तो बड़ी आसान थी।
अब ये क्या चक्कर है, ये क्यों आया हुआ है हमारे पास ये चीज़ दोनों? तो बच्चों एक बात का ख्याल रखना है आप लोगों ने कि ये जो दोनों ऑप्शंस हैं ना, ये रिलेटिव इंक्रीज या रिलेटिव डिक्रीज करते हैं फॉन्ट के साइज को। मसलन आप लोग समझ रहे होंगे कि ये रिलेटिव और ये इररिलेटिव कौन सी चीज़ आ गई, ज़रा मैं आपको समझाता हूँ। बच्चों अगर मैं वैसे करता साइज, अभी इसका साइज कितना है, इसका साइज है ग्यारह और इसका साइज कितना है सोलह। बात को समझिएगा, अगर मैं इन दोनों को इकट्ठा सेलेक्ट करता हूं, ये बात को आपने बड़े गौर से समझना है, इन दोनों को इकट्ठा सेलेक्ट करता हूं और इस लिस्ट में से कोई साइज सेलेक्ट करूंगा तो दोनों का साइज सेम हो जाएगा, ठीक है जी, लिस्ट से अगर करूंगा। लेकिन अगर मैं इसको लिस्ट से नहीं करता, वैसे करता हूं, इसके अंदर इंक्रीज लेके आता हूं इस इसकी मदद से, ठीक है, इंक्रीज फॉन्ट साइज की मदद से, इससे क्या होगा बच्चों, ये दोनों फॉन्ट साइज अपने से एक एक स्टेप आगे चले जाएंगे। मसलन मैं इसको इंक्रीज करता हूं तो ये देखें, ये साइज पहले हमारे पास ग्यारह था, अब बारह हो गया। ये साइज पहले चौदह था, और सॉरी सोलह था, अब अठारह हो गया, ठीक है। ये पहले हमारे पास सिक्सटीन साइज था, एटीन हो गया, देखें सिक्सटीन से आगे एटीन आता है ना, ये देखें, ठीक है। और ये जो था पहले ग्यारह था, अब बारह हो गया। अभी देखिए मैं फिर इसको बढ़ाता हूँ, फिर इसको बढ़ाता हूँ इतने हिस्से को, ठीक है। तो ए, ये देखिए फिर एक एक स्टेप आगे दोनों चले जाएंगे, यानी दोनों सेम साइज के नहीं होंगे बल्कि अपने से एक एक स्टेप आगे चले जाएंगे। और वो लिस्ट में देखें बिल्कुल वैसा ही होगा। ये देखें मैं इसको ऊपर क्लिक करके देखता हूँ, ये चौदह हो गया, पहले बारह था तो लिस्ट के अंदर बारह के बाद चौदह आ रहा है, ठीक है। और ये हमारे पास पहले आपको पता है अठारह था और अठारह के बाद लिस्ट में बीस आ रहा है। तो बच्चों ये होता है रिलेटिव इंक्रीमेंट, ऐसे ही रिलेटिव डिक्रीमेंट होता है। तो आप लोग चाहें तो इसको जब डिक्रीज करेंगे तो ये एक एक स्टेप पीछे चले जाएंगे दोनों, ठीक है जी। जो भी इनका करंट साइज है उससे एक स्टेप पीछे चले जाएंगे। ये इनका पहले करंट साइज था चौदह था, ये अब बारह हो गया है, इसका करंट साइज पहले बीस था, अब ये अठारह हो गया। तो बच्चों इस तरीके से ये रिलेटिव इंक्रीमेंट और रिलेटिव डिक्रीमेंट होता है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने ये बात समझी होगी। अभी तक हम लोगों ने फॉन्ट के अंदर फॉन्ट का नेम, फॉन्ट का साइज और इसका इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट रिलेटिव सीखा है। Then आगे हम लोग चलते हैं बच्चों, तो हमारे पास आता है चेंज केस। चेंज केस के अंदर क्या होता है कि आप मिसाल के तौर पे चाहते हैं, ये लाइन है आपके पास, इस लाइन का आप केस चेंज करना चाहते हैं तो आप चाहें तो उसको सेंटेंस केस में लिख दें। सेंटेंस केस में ये होता है कि पहला लेटर आपका, उसका जो पहला अल्फ़ाबेट है वो हमारा कैपिटल होता है और लास्ट पे हमारे पास फुल स्टॉप होता है, और इस तरीके से हमारे पास जो है वो सेंटेंस का केस होता है। Then आपके पास आता है लोअर केस। अगर आपको सारे हिस्से को आप चाहते हैं कि लोअर केस में करना चाहते हैं तो देखें एच भी लोअर केस में हो गया, तो आप इस तरीके से भी कर सकते हैं। या फिर आप चाहते हैं कि नहीं जी मैं सारा ही अपर केस में चाहता हूँ, तो ये देखें सारी की सारी लाइन अपर केस में हो गई है।
या फिर आप लोग चाहते हैं कि आप कैपिटलाइज ईच वर्ड, हर वर्ड का जो पहला लेटर है उसको कैपिटलाइज कर दो, तो ठीक है ऐसे कर लें। अगर ऐसा नहीं करना तो आप लोगों के पास एक और ऑप्शन है जो कि टॉगल केस है कि आप पहला जो लेटर है, हर लेटर का जो पहला अल्फ़ाबेट है उसको आप लोग छोटा और बाकी सारा जो है वो कैपिटल कर दें, ठीक है जी। तो पहला स्मॉलर है बाकी सारा कैपिटल है, तो उसको हम लोग टॉगल केस कहते हैं। तो कोई सा भी आप लोग इसमें से केस सेलेक्ट कर सकते हैं। बाय डिफ़ॉल्ट हम लोग जो है सेंटेंस केस को लेके चलते हैं। इसके बाद बच्चों हमारे पास आ जाती है, उससे अगली जो चीज़ है वो आ जाती है हमारे पास क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग। आप लोगों ने जितनी भी फॉर्मेटिंग की है किसी हिस्से पे उसको आप लोग क्लियर करना चाहते हैं तो उस हिस्से को सेलेक्ट करें और उसको क्लियर कर दें। मसलन मैं इस, इस लाइन को क्लियर करना चाहता हूँ, इसकी फॉर्मेटिंग, तो इसको मैंने ये देखें, मैंने उसको सेलेक्ट करके तो उसके ऊपर क्लियर ऑल फॉर्मेटिंग पे क्लिक किया तो ये देखिए हमारे पास आ, हो गया, ठीक है जी। आ, उसके बाद आगे चलते हैं जी, हमारे पास जो है इसके अगले जो टॉपिक्स हैं उसके ऊपर लेके चलते हैं चीज़ों को। तो हमारे पास अब बोल्ड और इटैलिक वगैरह इस तरह की चीज़ें आ गई हैं, उसके ऊपर हम लोग अब लेके चलते हैं चीज़ों को। तो हमारा जो अगला टॉपिक है बच्चों वो आ जाता है बोल्ड। तो बोल्ड आपको पता है, मसलन मैं इस हिस्से को अगर बोल्ड करना चाहता हूँ यानी कि वो डार्क कलर में हो जाएगा, तो ये देखिए मैं इसको बोल्ड कर दिया, ठीक है बच्चों। और देन हमारे पास इटालिक, इटालिक ये होता है उसको इटालिक स्टाइल में ले जाता है, कंट्रोल बी से बोल्ड होता है, कंट्रोल आई से इटालिक होता है, ठीक है। इसको मैं इटालिक, ये देखें इटालिक, यानी थोड़ा सा टेक्स्ट देखें आप लोगों ने देखा होगा तिरछा हुआ होगा, पहले ऐसे था, ठीक है, जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया ये देखें थोड़ा सा तिरछा हो गया, यानी कि इटालिक उसमें स्टाइल में चला गया। उसके बाद बच्चों अगर आप उसके नीचे लाइन लगाना चाहते हैं तो आप अंडरलाइन के ऊपर क्लिक करें, ये देखिए अंडरलाइन के ऊपर क्लिक किए करेंगे तो वो नीचे लाइन लग जाएगी। हाँ, इस अंडरलाइन के अंदर आप देखें तो मुख्तलिफ ऑप्शन है, ये देखें ज़रा, ठीक है, ये देखें ज़रा डार्क लाइन, ये देखें ज़रा इस ड्रॉप डाउन मेन्यू में डॉटेड लाइन, ये देखें ज़रा इसमें डैश लगा, ठीक है, डैश डॉट, फिर आपके पास ये डैश डॉट डॉट, फिर ये आपके पास करली लाइंस हैं, या फिर आप लोग कोई और इसके मज़ीद अंडरलाइंस जो हैं इसमें से सिलेक्ट करके तो आप लोग यहाँ से ले सकते हैं लाइंस के स्टाइल्स को, ठीक है जी। तो बाय डिफ़ॉल्ट आप लोग लाइन जो है वो इस तरह की लगाते हैं, तो वो हम लोगों ने लगा लिया, ठीक है जी बच्चों। तो इस तरीके से जो है आप लोग इसको लेके चलते हैं। जो ये तीन किस्म की फॉर्मेटिंग है। और देन आपके पास बच्चों आगे आ जाता है स्ट्राइक थ्रू। मसलन स्ट्राइक थ्रू ऑप्शन तब यूज़ होता है जब आप लोग किसी चीज़ को आप लोग काटना चाहते हैं या आप लोग बताना चाहते हैं। ये होता है अमूमन ये है कि जो ऑथर्स होते हैं ये इसको यूज़ करते हैं ताकि आप वो लोगों को बता सकें कि ये जो चीज़ है ये पुराने वर्जन में थी और अब इस नए वर्जन में इसको काट दिया गया है। उससे ये होता है कि लोगों को एक मैसेज चला जाता है कि ये चीज़ जो थी पुराने वर्जन में लिखी हुई थी तो हम लोगों ने इसको कंसिडर नहीं करना। ठीक है जी, जैसे ये स्टूडेंट्स लिखा हुआ है तो मैं इसके ऊपर स्ट्राइक थ्रू कर सकता हूँ, वो देखें एक लाइन लग गई है दरमियान में, तो इस तरीके से आप लोग स्ट्राइक थ्रू कर सकते हैं। उसके बाद बच्चों हमारे पास मज़ीद ऑप्शंस आती हैं, मैं इसको नीचे जाता हूँ, इधर एंटर प्रेस करता हूँ जी, यहाँ पे क्वेश्चन लेता हूँ ज़ैर मेहदी का। जी ज़ैर मेहदी, आपका क्वेश्चन है कोई? जी ज़ैर मेहदी।
थोड़ा सा पीछे वो नेट ऑफ नेट का इशू।
बच्चे आपका क्वेश्चन जो है ना वो नहीं मुझे समझ आई, आप काइंडली टेक्स्ट कर दें या इस तरीके से कर दें ताकि मैं मुझे समझ आ जाए, क्योंकि आपकी आवाज़ ड्रॉप हो रही है।
बोल्ड से
ठीक है, ओके जी, आगे चलते हैं।
सर बोल्ड बोल्ड से पहले का।
बच्चे मुझे अभी भी आपके क्वेश्चन की समझ नहीं आई, आपसे रिक्वेस्ट है कि आप प्लीज़ उससे जो है वो कर दें, मुझे टेक्स्ट कर दें, ठीक है। अच्छा जी, अब बच्चों यहाँ पे देखें तो हमारे पास मज़ीद ऑप्शन सुपरस्क्रिप्ट और सबस्क्रिप्ट के हैं जो अभी हम लोग सीखने लगे हैं। ये देखें ये सबस्क्रिप्ट है, ये सुपरस्क्रिप्ट है। सबस्क्रिप्ट से मुराद ये है कि आप यहाँ पे कोई चीज़ लिखते हैं, मसलन मैं इधर लिखता हूँ ए, ठीक है, ये मैंने कैपिटल ए लिखा है। अब मैं चाहता हूँ कि कोई सबस्क्रिप्ट यानी जैसे बेस नहीं लिखी होती, जैसे लॉग बेस आप लोग लिखते होते थे, उस तरीके में सबस्क्रिप्ट की फॉर्म में आगे मैं कोई चीज़ लिखूँ। तो ये देखें मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो नीचे मैं लिख देता हूँ बी। अब ये देखें ये बी उसके सबस्क्रिप्ट फॉर्म के अंदर लिखा गया है, ठीक है जी। और आगे अगर आप लोग चाहते हैं कि अगर किसी चीज़ को मैं इसको अब दोबारा वापस इस पर क्लिक करूंगा तो ये अब नॉर्मल टेक्स्ट लिखा जाएगा, ठीक है, सी। और हम लोग आगे चलते हैं या फिर हम लोग लिखते हैं इधर बी लिखते हैं, ठीक है जी, बी। अब मैं ये वाले बी के मैं चाहता हूँ मैं सुपरस्क्रिप्ट में कोई चीज़ लिखूँ, ठीक है जी। सुपरस्क्रिप्ट से मुराद उसकी जैसे पावर की शक्ल में लिखूँ कोई चीज़, तो इधर मैं सुपरस्क्रिप्ट के ऊपर क्लिक करूँगा। सुपरस्क्रिप्ट पे क्लिक करने के बाद मैं इधर लिख देता हूँ लेट सपोज टू लिख देता हूँ, तो बी की पावर यहाँ पे देखें सुपरस्क्रिप्ट की फॉर्म के अंदर बी की पावर टू लिख दें, समझे, ठीक है जी। वापस नॉर्मल टेक्स्ट में आना है तो इस पर दोबारा क्लिक करें तो नॉर्मल टेक्स्ट में आ जाएंगे, ठीक है जी। तो ये बच्चों ऑप्शन हैं हमारे पास। उसके बाद अगले ऑप्शन की तरफ चलते हैं। अगला ऑप्शन हमारे पास आ जाता है बच्चों जी, हमारे पास ये वाला टेक्स्ट का स्टाइल आ जाता है कि आप लोग मुख्तलिफ स्टाइल्स के अंदर टेक्स्ट जो है वो इंसर्ट कर सकते हैं। मसलन यहाँ पे मैं अगर देखूँ तो मेरे पास मुख्तलिफ किस्म के ये देखें स्टाइल्स इस वक्त शो हो रहे हैं, जैसे ए हमारे पास इस वक्त डार्क कलर में, ब्लू कलर में, इस तरह के कलर्स में आ रहे हैं। तो बच्चों इनमें से मैं कोई सा भी सेलेक्ट कर लेता हूँ। मसलन मैं यहाँ से इस तरीके से सेलेक्ट करता हूँ और उसके बाद मैं, सॉरी मैंने इसको सिलेक्शन नहीं थी की, मैं इसको सेलेक्ट करके उसके बाद मैं इसके ऊपर ये अप्लाई करता हूँ। देन ये देखें मैं इसको ये वाला स्टाइल दे देता हूँ, ठीक है जी।
ठीक है। Then इसको मैं, इसका मैं साइज़ इंक्रीज़ कर देता हूँ ताकि आपको समझ आए, आपको नज़र आए। अब मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ। अब इसके ऊपर मैं मज़ीद ऑप्शंस अप्लाई करने लगा हूँ इसी में से। अब देखें, ये देखें आउटलाइन, आउटलाइन क्या है कि आउटलाइन का कलर चेंज कर लें। आउटलाइन होती है बॉर्डर, बॉर्डर का कलर, ठीक है। देखें जो कलर आप लोग रखेंगे, येलो रखेंगे, रेड रखते हैं, ठीक है, आप लोग उसको आ, कोई और कलर रखते हैं, ब्लू रखते हैं, ठीक है जी, पर्पल रखते हैं। मैंने अभी इस, इसका फिलहाल पर्पल रख दिया। इसकी आउटलाइन जो हेलो का बॉर्डर है ना, बाहर वाले लाइन जो है वो इस वक्त पर्पल कलर की है, ठीक है। अगर कहते हैं तो आपको मैं ज़रा जूम करके मज़ीद ताकि नज़र आ जाए, ये देखें, ठीक है जी, इस वक्त इसका पर्पल कलर है, इसकी जो बॉर्डर आउटलाइन है। अच्छा, फिर मैं इसमें से अगेन जाता हूँ तो मैं शेडो, शेडो से क्या होगा कि आप लोग कोई ना कोई रिफ्लेक्शन नज़र आ रही होगी, वो देखें पीछे उसकी रिफ्लेक्शन नज़र आ रही है, तो आप लोग इस तरीके से कर सकते हैं, या फिर आप लोग इस स्टाइल में, इस स्टाइल में, इस स्टाइल में, इस स्टाइल में लेके आ सकते हैं। मैं इसको इस स्टाइल में ले आता हूँ, ठीक है जी। फिर बच्चों मैं आगे अगर चलता हूँ तो मेरे पास रिफ्लेक्शन है, आप लोग चाहें तो रिफ्लेक्शन भी लेके आ सकते हैं। ये देखें रिफ्लेक्शन आपको पता ही है क्या चीज़ होती है। मैं इसको ये वाली रिफ्लेक्शन दे देता हूँ, वो देखें नीचे उसकी रिफ्लेक्शन शो हो रही है, ठीक है जी। फिर बच्चों मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो ग्लो, ग्लो से क्या होता है कि आपका जो बाहर वाला बॉर्डर होता है उसको आप लोग कलर दे देते हैं। मसलन मैं इसको ग्लो इस तरीके से करवा लेता हूँ, ये देखें बाहर उसका जो बॉर्डर है उसके इर्द गिर्द एक देखें ग्लो हो रही है, कलर ग्लो हो गया, ठीक है जी। फिर आगे मजीद आप चाहते हैं कोई, अगर ये वैसे नंबर्स के लिए होता है, नंबर स्टाइल अगर आप लोगों ने कुछ देना है, या फिर इसके बाद आपके पास ये कुछ और भी स्टाइल हैं, ठीक है जी। इसके बाद स्टाइलिश, स्टाइलिश आपके पास स्टाइलिश सेल आ जाते हैं, उसके टेक्स्ट आ जाते हैं, तो आप लोग इस तरीके से स्टाइल इसको दे सकते हैं। बहरहाल ये जो मेजर चीज़ें थी मैंने आपको कवर की हैं, कोशिश ये की है कि आप लोग सीख सकें। आगे बच्चों मजीद एक दो और ऑप्शन हैं जिसको हम लोग देखते हैं अभी। मसलन हमारे पास एक हाईलाइट के ऑप्शन है, आप चाहते हैं इतने हिस्से को आप लोग हाईलाइट कर, अक्सर आप लोग हाईलाइटर यूज़ करते हैं तो आप यहाँ पे भी हाईलाइटर यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे जाएँ, उसके बाद इस पर क्लिक करें तो ये देखें इसका कलर उसने येलो कर दिया, हाईलाइट कर दिया। आप चाहें तो इसका कलर चेंज कर सकते हैं। मसलन मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, मैं इसके ऊपर जाता हूँ, उसका ये वाला कलर कर दूँ, लेकिन ये देखें अच्छा नहीं लग रहा, ठीक है, ये ग्रीन कर लें। अगर मैं दोबारा इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ तक इसको ग्रीन कर दिया, बच्चों अगर आप इस पर क्लिक कर, कर देते हैं ना तो फिर आप जितने हिस्से के ऊपर आप इसको वो सिलेक्ट हो जाता है तो जितने मर्जी हिस्से को आप हाईलाइट करें। ये देखिए मैंने इतने हिस्से को हाईलाइट किया है क्योंकि मैंने इसको सेलेक्ट किया हुआ है इस ऑप्शन को। अब मैं इतने हिस्से को इधर कर देता हूँ हाईलाइट, ये कर देता हूँ हाईलाइट, ये कर देता हूँ हाईलाइट, ठीक है। फिर इसका मैं कलर चेंज करता हूँ, मैं अब इसका ग्रे कर लेता हूँ, इधर से हाईलाइट करता हूँ, मैं इधर से हाईलाइट करता हूँ, इधर से हाईलाइट करता हूँ। तो बच्चों this is the highlight option, ठीक है जी। तो इस तरीके से आप लोग हाईलाइट कर सकते हैं। आगे चलते हैं तो हमारे पास ये कलर्स आ जाते हैं। फॉन्ट का कलर है बच्चों आगे, इसको मैं वापस सेलेक्ट करता हूँ ताकि मेरे पास, अब मैं चाहता हूँ कि इस हिस्से का फॉन्ट का कलर मैं चेंज कर दूँ। तो फॉन्ट का कलर चेंज करने के लिए आप इस पर क्लिक करते हैं और then ये देखें मेरे पास मुख्तलिफ कलर्स के फॉन्ट्स हैं, मैं इसको चले रेड कर लेता हूँ, ठीक है जी। तो ये देखें इससे इसका जो फॉन्ट कलर है वो हमारे पास रेड हो गया है।
तो बच्चों आज हमने दो चीज़ें सीखी, एक हमने सीखा क्लिपबोर्ड, एक हम लोगों ने सीखा फॉन्ट। इसमें हम लोगों ने देखें कितनी ज़्यादा चीज़ें कवर की हैं और कोशिश ये की है कि हम लोग मैक्सिमम चीज़ों को सीख सकें और उसको हम लोगों ने साथ प्रैक्टिकली उसकी डेमोन्स्ट्रेशन भी देखी है। तो मज़ीद हम लोग ज़रा पैराग्राफ्स की तरफ भी जाते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों से क्वेश्चन लेना चाहूँगा कि अगर बच्चों आप में से किसी बच्चे का क्वेश्चन है तो you can ask, you can ask any query. कोई भी आप लोगों का किसी किस्म का सवाल है तो आप लोग मुझसे पूछें ताकि मैं आप लोगों के क्वेश्चंस के आंसर दे सकूं और अगर आप लोगों की कोई एम्बिग्यूटी है तो वो दूर हो जाए। ठीक है जी। जी बच्चों आप लोग क्वेश्चन कर सकते हैं। जी जी स्टूडेंट्स, मैंने आपको ऑप्शन दिया कि आप लोग आपको खुद को अनम्यूट कर सकते हैं।
जी।
बच्चे आप बोलने की कोशिश कर रहे हैं लेकिन यकीन करें कि मुझे एक लफ्ज़ की नहीं समझ आ रही। ठीक है, आपकी आवाज़ बहुत ज़्यादा ड्रॉप हो रही है। जिन बच्चों के ये इश्यूज आ रहे हैं वो प्लीज़ मुझे टेक्स्ट कर दें। ठीक है, मुझे लगता है ज़ैर मेहदी ही हैं जो कि कोशिश कर रहे हैं लेकिन उनकी आवाज़ जो है वो मेरे तक नहीं पहुंच रही। जी आपका क्वेश्चन आ गया। बोल्ड से पहले शॉर्टली बता दें। बोल्ड से पहले आ, बच्चे बोल्ड से पहले यही है कि हम लोगों ने ये आ, इसका फॉर्मेटिंग को क्लियर करना सीखा है। मसलन आप लोगों ने इस हिस्से की फॉर्मेटिंग क्लियर करनी है, उसको सेलेक्ट करें, इधर से फॉर्मेट क्लियर हो जाएगा। ठीक है जी, इसके पहले मैंने आपको ये बताया था और सेंटेंस केसेस मैंने ये वाले बताए थे। इवन इसके बाद आपके पास रिकॉर्डिंग भी अवेलेबल होगी। ठीक है जी, और दूसरा बच्चों एक चीज़ रह गई है वो के जो कि ये फॉर्मेट पेंटर था। ठीक है जी, ये चीज़ रह गई है, ये मैं अभी आपको बताने लगा हूँ कि मसलन आप लोग चाहते हैं कि जो इस पे फॉर्मेट है ना, जो इसका फॉर्मेट है वही फॉर्मेट इस टेक्स्ट का हो जाए, ये जो शुरू में लिखा हुआ है। ठीक है, जरा समझिएगा, मैं चाहता हूँ जो इसका फॉर्मेट है वही ऊपर का हो जाए, तो इसको मैं सेलेक्ट करूंगा, फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करूंगा, ये एक ब्रश की सूरत बन जाएगी। ये देखें ब्रश आ रहा है साथ, इस पे क्लिक करके मैं जितने हिस्से को इस तरह करना चाहता हूँ, ये देखें जी, बिल्कुल देखें उसी तरीके का हो गया आपके सामने। जो स्टाइल जो नीचे था वही ऊपर आ गया। तो इसका मतलब ये हुआ कि जब भी आप लोग किसी को वो करना चाहते हैं, उसका स्टाइल उसका फॉर्मेट सेम करना चाहते हैं, तो आप लोग उसको सेलेक्ट करें, फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करें और then उस ब्रश को जाके किसी भी टेक्स्ट के ऊपर जो है वो उसको करें तो क्लिक करके तो आपके पास वो जो है वो चीज़ इम्प्लीमेंट हो जाएगी। तो दो ग्रुप सीखे हैं आज, क्लिपबोर्ड और हमारे पास फॉन्ट का ग्रुप हो गया। Then आगे बच्चों इंशाल्लाह चलें हम इसको पैराग्राफ्स और स्टाइल्स और ये वाली चीज़ें इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर हम लोग कंसिडर करेंगे और इसको प्रैक्टिकली डेमोन्स्ट्रेट आपको मैं करके दिखाऊंगा। अभी ये है कि मैं ये बच्चों वीडियो जो है ये आपको अपलोड कर रहा हूँ, आप लोगों को भेज रहा हूँ। ठीक है, तो आप लोगों को पता ही है कि आप लोग जाएंगे यूट्यूब के ऊपर, आप लोग लर्न प्रोग्रामिंग जो आपका वो है उसके ऊपर आप जाएंगे और आपकी प्लेलिस्ट वहाँ पे बनी होगी, आप लोग वहाँ से इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह इसी तरीके से मैं वहाँ पे अपलोड कर दिया करूँगा। अगर आप लोग कोई चीज़ वहाँ से देखें और उसको रिपीट वहाँ से आप लोग जितनी दफ़ा मर्ज़ी करें, रिवाइज जितनी दफ़ा मर्ज़ी करें। और अपने बच्चों जो एक्चुअल चीज़ है ना वो यही है कि आप लोग प्रैक्टिस कितनी करते हैं, ठीक है। ये देख के नहीं, ये प्रैक्टिस करके चीज़ें आनी है आपको। तो जितना आज सीखा हम लोगों ने बिल्कुल थोड़ा सा है, आप लोग इतना ही इम्प्लीमेंट थोड़ा थोड़ा करते रहेंगे तो इंशाल्लाह by the end of this semester you will able to do anything on your Microsoft Word, ठीक है जी। Microsoft Word, Excel, PowerPoint, then इंशाल्लाह हम लोगों ने ब्लॉगर बनाना भी सीखना है। तो ये सारी चीज़ें इंशाल्लाह हम लोग करेंगे। तो अगर आप लोगों का बच्चों किसी किस्म का सवाल है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। मैं रिकॉर्डिंग को यहाँ पे एंड कर रहा हूँ।